Hello and welcome back. I hope all are you doing well and taking proper care of yourself. So dear students, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Padhai With GURU CHELA पर। स्टूडेंट्स, आज इस video के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं Pol Sci Honours fourth semester के third core subject that is Global Politics के Past Year's Question Papers को देखेंगे किस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो आपके Past Year Question Papers के अंदर पूछे गए हैं। स्टूडेंट्स, ये जो video है ये DU Regular students, SOL students and साथ ही NCWEB students, तीनों ही इंस्टीट्यूशंस के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने जा रही है, इंपॉर्टेंट होने जा रही है। सो video को एंडिंग तक जरूर देखिए एंड इन Question Papers की आप जरूर प्रैक्टिस कीजिए। हो सकता है इनमें से एक या दो क्वेश्चन आपके ओपन बुक एग्जामिनेशन के अंदर पूछ लिया जाए। सो, देखिए स्टूडेंट्स, आपके स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा ये फर्स्ट क्वेश्चन पेपर है Global Politics का, जिसमें लिखा हुआ है serial number of the question paper, UPC, name of the paper, name of the course, semester, duration, maximum marks and so on. कुछ इंस्ट्रक्शंस भी लिखे हुए हैं जो स्टूडेंट्स को फॉलो करने हैं इस एग्जामिनेशन के लिए, इस क्वेश्चन पेपर के लिए। अगर हम टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पूछे गए वो 8 पूछे गए, जिनमें से आपको एनी 4 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने थे अपनी आंसर सीट के अंदर। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहा, आइए जानने का प्रयास करते हैं। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो रहा वो रहा, what do you understand by globalization, discuss the cultural and technological dimensions of globalization. वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, वैश्वीकरण के सांस्कृतिक एवं तकनीकी आयामों का वर्णन कीजिए। सो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, जो कि बेसिकली आपके फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट टॉपिक के अंदर से पूछा गया है। Then second पूछा गया, how does globalization impact political sovereignty, do you agree with the view that the idea of nation state is on a state of decline in the era of globalization, give reasons. वैश्वीकरण राजनीतिक संप्रभुता को किस प्रकार प्रभावित करता है? क्या आप इस विचार से सहमत हैं कि वैश्वीकरण के युग में राष्ट्रीय राज्य पतन की ओर अग्रसर है? कारण बताइए। देन क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया, how do you perceive the role of World Trade Organization in the contemporary global economy, examine it in the context of developing countries.
सम समसामयिक वैश्विक अर्थव्यवस्था में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका को आप किस प्रकार देखते हैं? विकासशील देशों के संदर्भ में इसका परीक्षण कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया, what do you understand by global social movements, discuss its impact on global politics. वैश्विक सामाजिक आंदोलनों से आप क्या समझते हैं? वैश्विक राजनीति पर इसके प्रभावों का वर्णन कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया, discuss the international efforts towards mitigating the dangers of climate change. जलवायु परिवर्तन के खतरों को कम करने के लिए उठाए गए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का वर्णन कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया, make an assessment of major anti nuclear proliferation measure since 1967। 1967 के बाद आणविक प्रसार को रोकने हेतु अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का मूल्यांकन कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया, critically examine the concept of human security. Do you think human security can provide an alternative framework of, of security? Give reasons. मानव सुरक्षा की अवधारणा का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। क्या आप समझते हैं कि मानव सुरक्षा एक वैकल्पिक सुरक्षा की पद्धति हो सकती है? कारण बताइए। देन क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया, write short notes on any two of the following, जिनमें से आपको चार जो टॉपिक्स हैं वो दिए गए हैं, जिनमें से आपको एनी टू पर जो आप बेस्ट तरीके से आते हों उन पर आपको Notes लिखने हैं, शॉर्ट Notes. तो देखिए कौन कौन से वो टॉपिक जो पूछे गए इसके अंदर वो हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि IMF, international terrorism, BRICS, global commons debate. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखिए। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद, ब्रिक्स, वैश्विक सामान्य विरासत पर वाद विवाद। देन स्टूडेंट्स ये सेकंड Past Year's Question Papers है जिसमें लिखा हुआ है serial number of the question paper, UPC, name of the course, name of the paper, semester, duration, maximum marks and so on. कुछ इंस्ट्रक्शंस भी लिखे हुए हैं कैंडिडेट्स को जो फॉलो करने हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। आइए हम फर्स्ट क्वेश्चन को समझने का प्रयास करते हैं। सो, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, explain the concept of globalisation, discuss its alternative perspectives. वैश्वीकरण की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, इसके वैकल्पिक दृष्टिकोणों पर विवेचना कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर टू पूछा गया है, how has the process of globalisation emerged as a challenge to the sovereignty of states. राज्य की संप्रभुता के लिए वैश्वीकरण की प्रक्रिया एक चुनौती की तरह कैसे उभरी है।
देन क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया है, how has the formation of W T O helped in removing the barriers of free trade. विश्व व्यापारिक संगठन की स्थापना से मुक्त व्यापार के अवरोधों को दूर करने में कैसे मदद प्राप्त हुई है, ये आपको एक्सप्लेन करना है, डिफाइन करना है। देन क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया है, comment on the N G O based resistance of globalisation. गैर सरकारी संस्थाओं पर आधारित वैश्वीकरण के विरोधों पर टिप्पणी कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है, provide a historical overview of various international agreements to handle ecological issues. पर्यावरणीय मुद्दों को निर्धारित सॉरी नियंत्रित करने के लिए बने विविध अंतर्राष्ट्रीय संधियों का ऐतिहासिक विवरण प्रदान कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया, discuss the measures taken to curb international terrorism in post 1911 global politics. उत्तर नौ बटे ग्यारह विश्व राजनीति में अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को नियंत्रित करने के लिए उठाए गए कदमों पर चर्चा कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया, what are the ongoing debates on the phenomena of global governance. वैश्विक शासन पर जारी विवाद क्या है, ये आपको डिफाइन करना है, एक्सप्लेन करना है। देन क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया, write short notes on any two of the following. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। Non state actors and terrorism, गैर राज्यीय अभिकर्ता और आतंकवाद। Difference between M N Cs and T N Cs, बहुराष्ट्रीय एवं अधिराष्ट्रीय निगमों में अंतर। क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन। टेक्नोलॉजिकल डायमेंशंस ऑफ ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण के तकनीकी आयाम। आइए एक और क्वेश्चन पेपर को हम डिस्कस करने का प्रयास करते हैं जो कि लेटेस्ट 2019 का क्वेश्चन पेपर है। जानते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस इस क्वेश्चन पेपर के अंदर पूछे गए हैं। सो, देखिए इसमें लिखा हुआ है serial number of the question paper, UPC, name of the paper, name of the course, semester, maximum marks and so on. कुछ इंस्ट्रक्शंस भी लिखे हुए हैं जो कैंडिडेट्स को फॉलो करने हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। देन देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया, what is globalisation, discuss are the merits and demerits of globalisation. वैश्वीकरण क्या है, वैश्वीकरण के गुणों एवं अवगुणों की विवेचना कीजिए। देन सेकंड क्वेश्चन पूछा गया, discuss the role of World Trade Organization that is W T O enhancing international trade in the era of globalisation. वैश्वीकरण के युग में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संवर्धन में विश्व व्यापार संगठन की भूमिका की विवेचना कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया, What is meant by global resistance? How has it they raised the concern for the global issues? Discuss. वैश्विक प्रतिरोध से क्या तात्पर्य है? वैश्विक मुद्दों के प्रति जागरूकता में इसने कैसे वृद्धि की है? देन क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया, international terrorism is a huge challenge for the world, explain. अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद विश्व के लिए एक बड़ी चुनौती है, व्याख्या कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया, environmental degradation has become a global problem, how has the international community address the issue through major international agreements, discuss. पर्यावरण ह्रास एक वैश्विक समस्या है, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने मुख्य अंतर्राष्ट्रीय समझौतों के द्वारा इस समस्या का समाधान करने का कैसे प्रयास किया है, विवेचना कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया, twenty first century belongs to Asia, comment. इक्कीसवीं शताब्दी एशिया की शताब्दी है, टिप्पणी कीजिए। देन क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया, the concept of state sovereignty has undergone a change in the process of globalization, support your answer with appropriate example. वैश्वीकरण की प्रक्रिया में राज्य संभ्रु-, राज्य संप्रभुता की संकल्पना परिवर्तित हुई है, अपने उत्तर के समर्थन में उचित उदाहरण दें। देन क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया, write short notes on any two of the following. निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। Non state actors in globalization, वैश्वीकरण में गैर सरकारी राज्यकर्ता। देन इंटरनेशनल माइग्रेशन, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन। Global commons, global commons, cyber crime and globalization, cyber अपराध एवं वैश्वीकरण। सो, इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो आपके Past Year's Question Papers के अंदर पूछे गए हैं। उम्मीद करते हैं कि इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो आपके ओपन बुक एग्जामिनेशन के अंदर जरूर पूछ लिया जाए। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर है कि आप इन Question Papers की, इन क्वेश्चंस की ज़रूर प्रैक्टिस कर लें। वहीं अगर हम बात करें आपके ओपन बुक एग्जाम के पैटर्न की, जैसे कि आपको ऑलरेडी पता है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं वो सिक्स होते हैं, जिनमें से आपको यानी फोर क्वेश्चंस जो है वो अटैम्प्ट करने होते हैं। कोई भी शॉर्ट Notes जो है वो पूछा नहीं जाता है आपके ओपन बुक एग्जामिनेशंस के अंदर। टोटल टाइम जो मिलता है वो आपको थ्री प्लस वन आवर आपको टाइम मिलता है। एंड, uh, अगर मैक्सिमम मार्क्स की, मार्क्स की अगर हम बात करें तो सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होता है। सो, देखिए टोटल मिलाकर ये बात है कि आपके ओपन बुक एग्जामिनेशंस के अंदर कोई भी शॉर्ट Notes नहीं आने वाला है। जितने भी क्वेश्चंस आएंगे आपको उनके लॉन्ग आंसर ही लिखने होंगे, ऐसे टाइप आंसर आपको लिखने होंगे। आप पॉइंट वाइज भी इसके अंदर आंसर जो है वो लिख सकते हैं। आंसर आप स्टार्टिंग करें अपने इंट्रोडक्शन, किसी भी आंसर की आप स्टार्टिंग कर सकते हैं, किसी भी क्वेश्चन की आप स्टार्टिंग कर सकते हैं।
इंट्रोडक्शन के साथ, ठीक है स्टूडेंट्स। देन उसकी बॉडी पार्ट के अंदर आप देन कंक्लूजन या फिर जो आपके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हों आप उनको ऐड कर सकते हैं अपने आंसर के अंदर। So students, thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है या थोड़ी बहुत भी आपके लिए हेल्पफुल या फिर इन्फॉर्मेटिव होती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल Padhai With GURU CHELA पर नए हैं तो please notification bell, bell icon को प्रेस करते हुए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें, आपसे कोई भी वीडियो कोई भी टॉपिक मिस ना हो। स्टूडेंट्स, आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिया है। आप सिंपली क्लिक कर कर हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपके जो भी फीडबैक्स हों, जो भी आपके सजेशंस हों, आप उन्हें via YouTube comment box section के द्वारा दे सकते हैं, या फिर आप हमें मेल भी कर सकते हैं जो, जो, जो कि आपकी स्क्रीन पर आईडी नज़र आ रही है। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ thank you for watching this video. Stay home, stay safe, stay indoors.